दोस्तों, आज मैं कुछ नीच औरतों की वो बात आपको बताने वाली हूँ जिसे सुनने के बाद आप भी सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। सबसे पहले नीच कह रही हूँ तो सॉरी, माफ़ी मांगूंगी, क्योंकि मैं खुद एक औरत हूँ और दूसरी औरत के लिए मैं नीच कह रही हूँ। नीचता की वो हद इस तरीके से पार कर चुके हैं औरतें की शर्म आ रहा है। ये प्लेटफॉर्म औरतों ने इतना गंदा कर दिया। और आज मैं जिनकी बात करने वाली हूँ, आप अच्छी तरीके से सहमत है उनसे, जानते हैं उन लोगों को, और आपके भी दिल में अगर महिला है और गलत चीज़ों का विरोध करते हैं तो ज़रूर ठेस पहुंची होगी। ये वीडियो बनाने का मकसद यही है क्योंकि औरतें जो अपने दायरे क्रॉस कर देती है, पार कर देती है, उसके बाद अगर वो उस दायरे पे आना भी चाहे ना, फिर ना उससे कहीं जगह मिलती है, ना वो अपनी नज़रों में उठती है और दूसरों की नज़रों में तो पहले ही गिर चुकी होती है। कहते हैं ना, इज्जत कमाना बड़ा मुश्किल है, लेकिन अगर कड़ी कड़ी जोड़ के हम इस इज्जत को बनाते हैं, उसे मिटाने में सेकंड नहीं लगते आप जैसे गलत लोगों की वजह से। एक महिला है और एक नहीं दो महिलाएं हैं जो उन्होंने अपनी लिमिट क्रॉस करी और दोनों अपनी अपनी जगह आज हैं और उनकी आज मैं बात कर रही हूँ। एक है हमारी अंजू मैडम, आपको जैसे कि पता ही होगा, अंजू यहाँ से पाकिस्तान गई थी, पाकिस्तान से वापस आई, अब उसका अता पता नहीं है, कहीं भी सोशल मीडिया पे वो नज़र नहीं आ रही है। दूसरी है हमारी सीमा हैदर, जिसे आप जानते ही हो, कहने की ज़रूरत नहीं है। हम दूसरे देश से अपने बच्चों को लेके यहाँ पर घर गृहस्थी बसा के खुशहाल जीवन जी रही हैं और कुछ लोग विरोध में हैं, कुछ लोग उनके सपोर्ट में हैं। और यहाँ पे औरत कहीं भी हो, किसी देश की हो, किसी भी स्टेट की हो, कहीं की भी हो, सबसे पहले अपने पति के लिए वो पत्नी होती है, अपने घर के लिए एक गृहिणी होती है और अपने बच्चों के लिए वो माँ होती है। और आज की डेट में औरत ने ये मर्यादा तोड़ दी है और उन माओं को, उन महिलाओं को बहुत बुरी तरीके से आहत कर दिया जो अपने घर परिवार के लिए समर्पित है, अपने घर के लिए जीती है, अपने बच्चों के लिए जीती है, अपने पति के लिए जीती है, अपने परिवार के लिए जीती है और यहाँ तक कि अपने समाज में ऊंचा उठने के लिए वो हर काम करती है जो एक महिला का दायित्व होता है। आज उन सब दायित्व को चकनाचूर करती हुई ये औरतें अपना लिमिट क्रॉस करके सारी हदें पार कर चुकी हैं। अंजू, जो कि आपको पता ही होगा और जिन्हें नहीं पता है मैं बता दूं, अंजू जो यहाँ से पाकिस्तान गई थी लड़कर झगड़कर और चोरी छिपे अपने घर वालों से झूठ बोल के, हालांकि वहाँ पे वो लीगल तरीके से गई थी, लेकिन अपने घर वालों को धोखे में रख के, अपने दो बच्चों को छोड़कर और सारी अपने जो शादी का पवित्र बंधन होता है उस बंधन को चकनाचूर कर कर वो बंदी ने सोशल मीडिया पे इतना गंद फैलाया था और इतने लोग उसके विरोध में खड़े थे कि इसने गलत किया और वहां जाके उसने दूसरे धर्म परिवर्तन किया, दूसरे के धर्म में जाकर धर्म परिवर्तन किया और उससे शादी की। वहां से उसने कई चीजें ऐसी करी जो अपने हस्बैंड को भेजा सोशल मीडिया के थ्रू, और बताने की जरूरत नहीं है, आप सब वाकिफ हैं उस चीज से।
इतना हद करने के बाद आज वो बंदी पाकिस्तान से रिटर्न वापस इंडिया आ गई और इंडिया आके उसका अता पता नहीं है। अभी तक सोशल मीडिया पे कोई न्यूज़ नहीं आई। तीन दिन हो गई मेरे शायद चौथे दिन ही कल वीडियो आएगा। तो अभी तक उसका कोई न्यूज़ नहीं आया है सोशल मीडिया पे। जब तुम इस तरीके से गए सोशल मीडिया पे, तुमने तहलका मचाया, अपने परिवार की इज़्ज़त की धज्जियाँ उड़ाई, अपने बच्चों के नज़रों में गिरी तो आज सोशल मीडिया इंडिया आने के बाद तुम्हारा आता पता क्यों गायब हो गया, कहाँ चली गई? अब सोशल मीडिया पे क्या आने से तुम्हें शर्म लग रहा है अपने देश का आ, के सामने ये चीज़ें कहने में कि मैं एक औरत थी, वहाँ गई और वहाँ सब चीज़ त्याग कर गई और वहाँ से वापस आ गई। जैसे कि अंजू के पति का भी बयान था कि इसको वापस इंडिया नहीं आना है, मैं अपने बच्चों से नहीं मिलने दूँगा। उसके बच्चों का खुद बयान था कि हमें ऐसी माँ नहीं चाहिए। वो बंदी पाकिस्तान गई थी तो क्यों नहीं पाकिस्तान रही? क्या उसे वो मान सम्मान नहीं मिला जो यहाँ सीमा हैदर को मिल रहा है? सीमा हैदर अपने बच्चों के साथ यहाँ आई है, उसे अनमेरिड छोटा लड़का, उससे भी कम उम्र का लड़का मिल गया, घर मिल गया और बहुत सारे उसको रिश्तेदार मिल गए, उसने यहाँ अपनी जगह बना ली और सबके दिलों में आज भी राज कर रही। हालाँकि मैं इन चीज़ों को कभी सपोर्ट नहीं करती हूँ। वहाँ पे वो भी गलत थी, उसने भी अपना पति छोड़ा, अपने बच्चे छोड़े और उसने जो हमारे देश से गुहार लगाई कि मुझे यहाँ की नागरिकता मिलनी चाहिए और उसमें उस बंदी ने किया तो अपने परिवार के साथ धोखा, अपने पति के साथ धोखा किया, धोखाधड़ी से वो चोरी छिपे यहाँ पे आई और एक जो अंजू जो लीगल तरीके से गई उसे वहाँ पाकिस्तान से ठुकरा दिया गया, धक्के मार के, चप्पल मार के फेंक भेज दिया गया। जब हमें किसी चीज़ का क्लियर नहीं पता है तो हम यही अंदाज़ा लगाएँगे कि तुम्हारा इस्तेमाल किया गया पाकिस्तान में और वो नसरुल्लाह ने तुम्हारा धर्म परिवर्तन किया, जो कि तुमने साफ साफ सोशल मीडिया पे शेयर की हैं चीज़ें। और उसके बाद तुम्हें पैर में पहनी एक चप्पल जब गल आ, कपड़ा जब फट जाता है, चप्पल जब घिस जाती है, उसको उतार कर फेंक दिया जाता, वैसे तुम्हें फेंक दिया गया और तुम अपने इंडिया वापस आ गई। क्यों? ये भी एक औरत का रूप है। जब औरत थोड़ा सा गलत करती ना, उसे उतार दिया जाता है शीशे पे कि तुम गलत हो, तुम गलत हो, तुम गलत हो। आज ये सब गलत कहने वाले इन चीज़ों के लिए क्यों नहीं आवाज़ उठाते, इन चीज़ों को क्यों नहीं गलत ठहराते? आपको हर चीज़ औरत में अगर छोटी से छोटी है तो उसमें गलतियां नजर आती है, यहाँ पे क्यों नहीं नजर आती है? हम हिम्मत रखते हैं गलत को गलत कहने का और सही को सही कहने का। अगर गलत है तो गलत है, सही है तो सही है। यहाँ पे अंजू ने बहुत गलत किया, अभी ना वो अपने परिवार के पास पहुंची है, ना बच्चों के पास पहुंची है, किसी के भी पास नहीं पहुंची है। एयरपोर्ट में आने के बाद उसका कोई पता नहीं है, सोशल मीडिया पे कोई यूज नहीं आई, ग्राउंड पे है तो मैं कह नहीं सकती, लेकिन क्यों जब जाने से पहले, जाने के बाद इतना तहलका आया था, इतना सोशल मीडिया पे चीज आई, तो आने के बाद क्यों नहीं? पाकिस्तान की कोई चीज क्यों नहीं आई? क्यों नहीं अंजू का जो बायोडाटा वहां था वो खंगाल दिया गया? ऐसी कैसे आ गई वो पाकिस्तान से?
हो सकता है इस पर भी कोई साजिश हो सकता है इस पर भी कोई चीज़ें हो, कई ऐसी चीज़ें तो क्यों नहीं आई सोशल मीडिया पे? यहाँ पे मैं औरत का वो चरित्र दिखाना चाह रही थी, जो आज की मेरी बहन है, बहुत टूट चुकी है ऐसे केसों से। बहुत महिलाएँ कहती है, ऐसी औरतों ने हमारा भी जीना दुश्वार कर दिया। पतियों ने अपनी पत्नियों पर विश्वास करना छोड़ दिया है, डर बैठ गया है। और कहीं ना कहीं है, सच है। और ये डर परिवारों को तोड़ रहा है, घरों को तोड़ रहा है और समाज में इतनी विकृति आ चुकी है, लोग किस पे भरोसा करें, किस पे भरोसा ना करें, किसी पे भरोसा करने जैसा नहीं रह गया। पहले के समय में क्या था, दूर दराज के रिश्तों पर भी आंख बंद करके भरोसा कर लेता है इंसान, उसकी जुबान पे भरोसा कर लेता था कि व्यक्ति ने जुबान दी है भाई, हमें उसकी जुबान की रखनी है, इज्जत रखनी है। लेकिन आज ऐसा नहीं है, कोई सच स्टाम्प में भी लिख के दे देगा ना, उसका भी कोई भरोसा नहीं है, क्योंकि इसका कारण है ऐसी औरतें जो सामाजिक गंदगी को ला रही हैं, घसीट रही हैं, बच्चों के बीच रख रही हैं, उसके बच्चे का भविष्य क्या है? स्कूल जाते होंगे लोग, ताना मारते होंगे उन्हें, अपना तो चली गई अपनी अय्याशियों के लिए, अपनी थोड़ी सी गंदगी जो हवस कहते हैं उसे पूरा करने के लिए सब कुछ छोड़ छाड़ के, अपने बच्चों को छोड़ के, पति को छोड़ के औरत वहाँ चली गई। तो उसके बच्चों पर ये गाज नहीं गिरा होगा। हम यहाँ पे सोशल मीडिया पे वीडियो बना रहे हैं, लेकिन उसके बच्चे फील्ड में वो चीज़ें महसूस कर रहे होंगे, घर से निकलना मुश्किल हो गया होगा उनका, लोगों के ताने होते हैं। ये दुनिया और समाज है, ये किस तरीके से बच्चों का जीना मुश्किल कर देता है, पति का जीना मुश्किल कर देता है। ऐसी गंद फैलाने वाली औरतों को बढ़ावा क्यों देते हो? सोशल मीडिया पे ऐसी औरतों को सामने लाना चाहिए, ऐसे लोगों का रिकॉर्ड लाना चाहिए जो अपने परिवार में गलत चीज़ें कर रही है। अगर आदमी कोई औरत, अभी कई ऐसे कांड हुए जिस पर मैंने बोला भी है, बकाया मैं बोलना नहीं चाहती हूँ। अगर छोटी सी छोटी चीज़ होती है आती है, लेकिन जब इतनी बड़ी चीज़ होती क्यों नहीं आती? ज्योति मौर्य वाला केस था, कितना ज़्यादा फैला था, लेकिन फाइनली उसका जो था समझौता हो गया, क्योंकि ज्योति मौर्य का जो था ग्राउंड पे था, उसको सोशल मीडिया पे ला दिया गया था, कोई उसने शादी नहीं करी थी, वो गई नहीं थी कहीं, लेकिन जो था एक अधिकारी थी, वो चर्चा में अगर व्यक्ति आ जाता तो आ ही जाता है। कई बातें आती उस पर भी लोगों ने कई अपने राय दिए। ज्योति मौर्य फाइनली अपने घर आ गई। वहाँ पे मैं उसके पति को भी गलत कहूँगी, जब तुम्हें एक्सेप्ट करना था अपनी वाइफ को तो सोशल मीडिया पे चीज़ें नहीं आनी चाहिए थी ना। उसकी इज्जत की आपने धज्जियाँ उड़ाई, अपने घर की परिवार की इज्जियाँ आपने इज्जत की धज्जियाँ उड़ा के समाज के बीच में ला के रख दिया। फाइनली आपको उसे एक्सेप्ट करना पड़ा, तो इज्जत तो आपकी खराब हुई ना। आलोक मौर्य जी, इज्जत तो आपकी खराब हुई, दुनिया समाज ने मजे लिए, आपने अपनी राय रखी, तमाम चीजें हुई, इज्जत तो चली गई, वापस तो आएगी नहीं। एक अधिकारी थी, अच्छी पोस्ट पे थी, और आ, कई चीजें आई कि आलोक मौर्य ने उसे पढ़ाया लिखाया तमाम, उसने ये किया। अगर यही चीज एक गांव की अनपढ़ औरत या बिल्कुल देहात क्षेत्र जो ग्रामीण क्षेत्र होती वहाँ की महिला करती, भाग जाती, कई कांड कर देती, तो वो नहीं आता सोशल मीडिया पे, क्योंकि वह गरीब घर की औरत है। लोग दो चार दिन बातें बनाते हैं और उसके बाद सारा मामला शांत हो जाता है।
इज्जत इज्जत होती है औरत की, और इसलिए मैं महिलाओं से कहती हूँ अपने लिए कोई ऐसे कदम उठाने से पहले ना अपना घर को जो घसीटते हो आप समाज के बीच, और उन पुरुष भाइयों से भी कहूँगी जब आपको लगता है मुझे रहना इसी के साथ है समाज ही, तो आप कानून का सहारा लें, ना कि सोशल मीडिया का। सोशल मीडिया पे यहाँ पे केवल आपकी इज्जत की धज्जियाँ उड़ती है, लोग आप पर उंगलियाँ उठाते हैं और यहाँ पे कोई सपोर्ट आपको नहीं मिलेगा। केवल अगर आपका चैनल है आपको वही सपोर्ट मिलेगा, उसके अलावा आपको ऐसा कोई मॉरल सपोर्ट नहीं मिलेगा जिसकी आप उम्मीद लगाते हो कि सोशल मीडिया के थ्रू इसको नंगा करो और उसके बाद हमें रखनी तो यही है। तो इस तरीके के रिश्तों को प्लीज़ ग्राउंड पर ही रहने दीजिए। जो रिश्ता नहीं निभने वाला होता किसी भी एंगल से नहीं निभता, इसलिए इसको खींचातानी करके समाज में एक गलत मैसेज मत दीजिए, क्योंकि एक बच्चे भी ये वीडियो देखते हैं, बड़े भी वीडियो देखते हैं, हर पारिवारिक व्यक्ति देखता है, तो हर किसी का एक ही रिएक्शन होता है कि हमारे समाज में, हमारे परिवार में, हमारे बच्चों पर इस चीज़ का गलत असर पड़ रहा है। इस गलत असर को आप रोक सकते हैं खुद पर कंट्रोल करके। ऐसी चीज़ों को सोशल मीडिया पर मत लाइए जिससे समाज में गलत छवि आती है, गलत चीज़ें फैलती है। बहुत बुरा लगता है ये सब चीज़ें देखती तो दिमाग खराब हो जाता है। मन करता है ये जो इस तरीके की हरकतें करते हैं इनके लिए एक ऐसा कानून बनना चाहिए कि इनकी हिम्मत ना हो इस तरीके की गंद फैलाने की। मैं कभी यहाँ पे औरत को ही नहीं कहूँगी, मैं पुरुष भाइयों से भी कहूँगी कि आप जो औरत पे उंगलियां उठती है, काफ़ी हद तक औरतों ने ये चीज़ किया है और इसलिए उंगली उठता है। जो गलत है उस पर उंगली उठाना जायज़ है, लेकिन अगर आपके रिश्तों की बात होती है, आपकी सामाजिक छवि जब तार तार हो जाती ना, उसके बाद आप उस रिश्ते को एक्सेप्ट भी करते, क्या रह जाता है उस पर? दूरियां ही रहती है, परिवार टूटता है, बच्चों पे गलत असर पड़ता है। तो इस तरीके का मत करें कि समाज को एक गलत मैसेज जाए, उसके साथ साथ आपकी ज़िंदगी भी गलत साबित हो जाए लोगों के बीच में। लोगों ने यही बोला ना कि आखिर में औरत थी, रख तो लिया उसने, इज्जत तो उसी की गई, सोशल मीडिया पे क्यों लाया चीज़ों को? तो उन फेमस होने के लिए चीज़ ना करें जिससे समाज आपके साथ साथ समाज की भी छवि खराब हो और बच्चों पर भी गलत असर पड़े। तो thank you so much दोस्तों, तहे दिल से आपका धन्यवाद। मैं मंजू विश्वकर्मा हल्द्वानी उत्तराखंड से। मेरा मोटिव हमेशा यही रहता है कि अपने वीडियो के माध्यम से कुछ ऐसी बातें आप तक शेयर कर सकूं जो समाज के लिए एक सही सोच साबित करने में आ, मदद कर सके। और उम्मीद करती हूँ आप भी अपनी सोच को बदलें और अगर आपके अंदर इतनी क्षमता है कि आप अपनी चीज़ों के माध्यम से आ, कुछ चीज़ों को सही कर सकते हैं तो उसका उपयोग ज़रूर करें, दुरुपयोग कभी ना करें। तो thank you so much, तहे दिल से आपका धन्यवाद। नेक्स्ट टाइम अगर मेरा वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मिल सके। डेली सुबह आठ बजे मैं अपने समाज के लिए एक वीडियो डालती हूँ ताकि मेरे वीडियो के माध्यम से हमारे समाज के बच्चों को एक अच्छा मैसेज जा सके। तो thank you so much, तहे दिल से आपका दिल से धन्यवाद।